नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल रेडिंग लावर्स पर दोस्तों आज की जू वीडिये इसमें हम बात करने वाले हैं ये जो डिटी प्लैस भी जो है दिल्ली सबोडिनेट सेर्व सेलेक्शन बोडिन के द्वारा जो हाली में आसिस्ट एंड प्रेमरी वालों के लिए जो एक्जाम लिए गए था तो इसका जो रिजल्ट है वह आ चुका है और अगर आप अपना रिजल्ट देखना चाते हैं तो हमारे सातन तक बने रहीएगा इसमें हम ये जो डिटी प्लैस भी जो है इनकी में जो वेबसेट है हम इस पर हैं और इ लिटीप से अपकी ये अप्डेट जारी हुए है और यहां पर आप देख सकते हैं पहला ही जो यहां पर नोटीस हुआ हैं तो यह आप देख सकते हैं पहला नोटीस है नोटीस नमबर 1487 है असिस्टेंट टीचर प्रेमरी अंडर पोस्ट कोड़ है 12 jest 21 तो यह जो आई यहाँ पर result notice है और जैसे जामी से link के ओपर click करेंगे तो आपका result यह आ जाएगा और यह आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो आहाली में जारी हुआ है और यह date है date आप देख सकते हैं यहाँ पर 287 है आसिस्ट एंट टीचर प्रेमरी वालों के लिए post code जो यहाँ पर 42 21 है और यह 42 21 यह post है और कितनी वकैंची थी तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद जो यहाँ पर अलग अलग जो category है उसके अनसार यहाँ पर अची दिखाई गई है एड़ाइस के 38 थी यूर की 313, OBC की 6 SC की 44, ST की 33 जिसमें जाए PWD OH की 4 PWD OH की 5 PWD OH की 4, PWD MD की 5 पोश्ट थी और यहाँ पर जाए उसके बाद जाए यह ए एक्जाम दिखाए गया है तो यहाँ पर देख सकते है एक्जाम जो हुआ था दा ओनलाइन एक्जाम वाज करेक्टिन ओन डेट साथ से लेकर 30, 30, 2022 तक आपका एक्जाम हुआ था और टोटल जो कंडेट थे 6,400 निवस्टी कंडेट थे जिनकी दोबार एक्जाम दिया गया था और यह अगर आप अपने मार्क्स देखना चाहते हैं तो यह जो OERS जो है इस पर जाकर आप देख सकते हैं यह लिंक है और अगर आपके पास मार्क्स देखने नहीं आते हैं किस तरीके से मार्क्स देखे जाते हैं तो इसके उपर हमारे द्वारा पहले वीडियो इपनाई गई है और वह वाली वीडियो आपको इस वीडियो के अम्तमी मिल जाएगी तो उसमें देखेंगे आप आपसे सकते हैं किसरीख से आप मारक्स चेक्क कर सकते हैं और उसके बाद जो यहां पर 1817 कंडेट है जो यहां पर इडोसर के लिए चुनी गई है तो यह जो 1817 कंडेट है इन्ही को ही जो आप इडोसर पर डॉक्मेंट अप्लोड करने होगे यह आप दिख सकते हैं अप्लोड दिख सकते हैं तो यह 1817 कंडेट है जिनोंने यह डोसर पर डॉक्मेंट कहां से अप्लोड होते हैं वह भी जाप को सी वीडियो मिल जाएगे जिसमें आप अपने मार्क्स जो चेक करेंगे उसमें जाप को सभी जनकारी मिल जाएगी और यह जो इडोसर का जो लिंक है यह सिर्फ उनिक अडेट के लिए ही खुलता है जो इसमें स्लेक्ट होते हैं और दूसरे जाप इसमें डॉक्मेंट अप्लोड नहीं कर सकते हैं तो इनके कितने कटोफ मार्क्स वगया रहा हैं वह भी यहाँ पर दिखाए गए हैं तो यह कटोफ मार्क्स आप यहाँ पर P33, SC के 114.51, SC के 113.56, और PWD के 83.13, तो इतने यहां पर cut-off हिए गई है, और उसके बाद कुछ candidate के मन में यह भी स्वाल रहता है कि कितने marks यहां पर लेने जुरूर होते हैं, तो यहां पर जो यह EWS, UR, EWS काटेगरी वाले जो कंडेट हैं, उनके लिए 40%, OVC कंडेट के लिए 35% और जो यह SC, ST, PWD काटेगरी वाले जो होते हैं, इनके लिए 30% अंक लेना इसमें जुरूरी होता है और EWS का जो लिंक है, यह इनके लिए एक्टिव रहेगा एक तारिक से लेकर 15, 10, 2022 तक, तो पहली बार जो इसमें 15 दिन का समय दिया जाता है, तो एक तारिक से लेकर 15 तारिक के बीज में, जो आपने जितने भी अगर आप इस डेट में नहीं करते हैं, तो फिर आपको बाद में दिक्कात आ सकती है, वैसे जो आप पहली बार में डोकुमेंट अपलोड कर लेते हैं, तो वो जाए अच्छी बात रहेगी, और जो कर डेट यहां पर यह स्लेक्ट वे हैं, उनके पास इमेल या पिर आईस अपडेट की तरफ से जार की गई है, और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेश्प करके में तपून अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए, और दोस्तों वीडियो को लाइक में टर शेयर जरू कीजिएगा और हमारे साथ अंतबनन के लिए खन्यवाद